cm nitish kumar के ऑफिस को बम से उड़ाने की मिली धमकी। इस खूंखार आतंकी संगठन का नाम आया सामने, जांच में जुटी एटीएस। Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar के ऑफिस को बम से उड़ाने की धमकी मिली है, जिसके बाद पुलिस ने सुरक्षा बढ़ा दी है और इलाके में हाई अलर्ट जारी कर दिया है। इस पूरे मामले की जांच एटीएस कर रही है। आपको बता दें कि धमकी भरा मेल मिलने के बाद से ही Bihar पुलिस में हड़कंप मच गया है। अलकायदा नाम के एक संगठन की ओर से मुख्यमंत्री कार्यालय को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। इसको लेकर पुलिस ने बताया कि सीएमओ के मेल आईडी पर अलकायदा संगठन के नाम से मेल भेजा गया है, जिसमें धमकी दी गई है कि Bihar की स्पेशल पुलिस भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है, इसे हल्के में लेने की कोशिश न करे। मीडिया सूत्रों के मुताबिक यह धमकी भरा ईमेल 16 जुलाई को आया था। इस मामले में 2 अगस्त को सचिवालय थाना के थानेदार सचिव कुमार के बयान पर एफआईआर दर्ज की गई है। पुलिस ने बताया है कि जो ईमेल आई है वह A C H W seven zero zero at the rate Gmail dot com I D से भेजी गई है। फिलहाल पुलिस संबंधित मेल आईडी के बारे में छानबीन करने में जुट गई है। इसी के साथ ही ईमेल भेजने वाले अज्ञात के खिलाफ बीएनएस की धारा तीन सौ इक्यावन चार तीन और सड़सठ एफ I T act के तहत केस दर्ज किया गया है। सचिवालय थाने की पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। इसी के साथ ही Bihar एटीएस और पुलिस की टीमें अब ये पता लगाने में जुट गई है कि धमकी भरा ईमेल किसने भेजा है। इसी के साथ ही ये भी छानबीन की जा रही है कि जिसने भी ये मेल भेजा है उसका मकसद क्या था। इसी के साथ ही ये भी पता लगाया जा रहा है कि क्या वाकई अलकायदा ग्रुप की ओर से ये ईमेल भेजा गया है या फिर किसी ने इस तरह की शरारत की है। मालूम हो कि बीते कई महीनों में भारत के कई राज्यों को इसी तरह की धमकी मिली है। कहीं स्कूल तो कहीं एयरपोर्ट और हवाई जहाज को उड़ा देने की धमकी दी गई थी। फिलहाल पुलिस ऐसे मामले को लेकर पूरी तरह से अलर्ट है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर पटना के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक राजीव मिश्रा ने बताया कि एक पुराना मामला है, हमने जांच के बाद 2 अगस्त 2024 को एफआईआर दर्ज की है। Bihar पुलिस के राज्य अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की वेबसाइट पर उपलब्ध एफआईआर के अनुसार भारतीय न्याय संहिता और IT अधिनियम की संबंधित धाराओं के तहत अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। इससे पहले पटना एयरपोर्ट को भी बम से उड़ाने की धमकी मिली थी। इसके बाद एयरपोर्ट की सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। यह धमकी भी ईमेल के जरिए भेजी गई थी। हालांकि उस समय ऐसी कोई घटना नहीं हुई और पुलिस प्रशासन काफी सतर्क हो गया था। जुलाई में पटना के एक घर में बम बनाने का सामान बरामद हुआ था। 35 जिंदा कारतूस, पोटेशियम नाइट्रेट का एक डिब्बा, ट्राइफ्लूराइलिन लिक्विड के डिब्बे, लकड़ी का कोयला और सुतली जब्त की गई थी। इस मामले में पुलिस ने पवन महतो नाम के एक शख्स को गिरफ्तार भी किया था। पुलिस घर में इतनी बड़ी मात्रा में विस्फोटक लाने के पीछे की साजिश एक एंगल से जांच कर रही थी। पुलिस ने समय रहते ही उन्हें पकड़ लिया और एक बड़ी घटना को टाल दिया। गौरतलब है कि Bihar पुलिस भी सीएमओ को मिली ताजा धमकी को गंभीरता से ले रही है और सभी सुरक्षा एजेंसियां इस मामले को गंभीरता से ले रही है। तो बाकी इस खबर को लेकर और Bihar के पुलिस सुरक्षा बल को लेकर आपकी क्या कुछ राय है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।